हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। इस वाले वीडियो में हम लोग उत्तर प्रदेश स्पेशल से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट देखेंगे जो कि आपकी वीडियो की परीक्षा के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। नोएडा इंटरनेशनल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? जेवर, गौतम बुद्ध नगर में। जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट उत्तर प्रदेश में विकसित किए जाएंगे उनकी संख्या पाँच है और इसके अलावा सोलह जो है नेशनल होंगे, अर्थात टोटल इक्कीस एयरपोर्ट जो है उत्तर प्रदेश में हो जाएंगे और ये सर्वाधिक नंबर होगा। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे किन जिलों से होकर गुजरता है? जो पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है यह जो है लखनऊ से लेकर गाजीपुर से जाता है। कौन कौन से जिले आएंगे इसमें? बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ, इतने जो है आपके जो है इसमें डिस्ट्रिक्ट आएंगे। और इसमें हम लोग देख लेंगे कि इसकी लंबाई क्या होगी। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की हो जाएगी 340 किलोमीटर, इसकी लंबाई 340 किलोमीटर है। और इसमें एक गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे भी बनाया जाएगा। ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाने वाला कर कौन सा है? स्थायी मेलों पर कर जो है वो ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाता है। ग्राम पंचायतों को उनतीस विषय मिले हुए हैं जिन पर वो जो है अपना नियम कानून बना सकते हैं। सितार और सुरबहार संगीत के संगीत के इमदाद खानी घराने के लिए जाना जाता है इटावा को, सितार और सुरबहार के लिए। और सरोद वादन के लिए किसे जाना जाता है? सरोद, सरोद के लिए जाना जाता है शाहजहांपुर, शाहजहांपुर। भारतेंदु नाट्य नाट्य अकादमी की स्थापना कब हुई थी? 1975 में। उत्तर प्रदेश मार मर्दा कहाँ पाई जाती है? बुंदेलखंड में। बुंदेलखंड में कहाँ पर? झांसी और हमीरपुर वाले क्षेत्र में। शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा किसने दी थी? रहीमुद्दीन खान ने दी थी। शंभू महाराज को हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की शिक्षा रहीमुद्दीन खान ने दी थी। मुड़िया पूर्णिमा मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है? गोवर्धन मथुरा में किया जाता है। प्रथम समाजवादी अभिनव विद्यालय कहाँ खोला गया है? ये खोला गया है प्रयागराज में। कहाँ? प्रयागराज में। एक प्रयागराज में विधि विश्वविद्यालय भी खोला जा रहा है। वह जनजाति जो बहुविवाह का आ, को आचरित करती है वह है जौनसारी। काशी विद्यापीठ के संस्थापक कौन है? बाबू शिव प्रसाद गुप्त। उत्तर प्रदेश में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए 2015 में प्रथम ट्रेवल मार्ट का आयोजन कहाँ किया गया था? लखनऊ में ट्रेवल मार्ट। उत्तर प्रदेश में कुल केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? छः केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं। कौन कौन से हैं? एक तो जो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है हो गया, एक बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी हो गया, और एक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, और एक लखनऊ में जो है बाबा भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी है, और इसके अलावा एक जो है झांसी में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, और इसके अलावा अमेठी में एक जो है नागरिक उड्डयन यूनिवर्सिटी है, विश्वविद्यालय। राज्य में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? झांसी में। राष्ट्रीय विमानन विश्वविद्यालय कहाँ है? अमेठी में। उत्तर प्रदेश में परंपरागत भूमि मापन की इकाई क्या है? बीघा। यहाँ पर एकड़ से कई लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, एकड़ नहीं है, बीघा है। रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? हथकरघा उद्योग। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये कई बार पूछा गया है। विभिन्न पंचवर्षीय योजनाओं में उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की थी दसवीं पंचवर्षीय योजना में। उत्तर प्रदेश में वैट अर्थात वैल्यू एडेड टैक्स कब लागू हुआ था? एक जनवरी 2008। 2008 इंपॉर्टेंट है, एक जनवरी छोड़ दीजिए। उत्तर प्रदेश में एक रेल मॉडर्न कोच फैक्ट्री की स्थापना की जा रही है, कहाँ? रायबरेली, रायबरेली लालगंज। कृषि कृषि श्रम उत्पादकता सर्वाधिक कहाँ है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में। गंगा, यमुना, गोमती, झेलम नदियों में से कौन एक उत्तर प्रदेश में नहीं है? तो बहुत सरल है, झेलम। इसमें पीसीएस में 2022 वाले में एक क्वेश्चन आया था कि इनमें से कौन सी उत्तर प्रदेश में नदी नहीं है, तो उसका था गंडक। गंडक से लोग कई बार कंफ्यूज कर जाते हैं क्योंकि ये उत्तर प्रदेश की एकदम जस्ट सीमा से होके निकलती है। जैसे उत्तर प्रदेश का मैप आप देखेंगे तो यहाँ पर जस्ट जो है ये जो सीमा है यहाँ से होके गुजरती है गंडक। तो गंडक का आपको याद रखना है। भारत में चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश का कौन सा आ, कौन सी कोटि है? प्रथम। चावल कृषि अर्थात एरिया वाइज प्रथम है और प्रोडक्शन में प्रोडक्शन में सेकंड नंबर है। उत्तर प्रदेश की 2013 की कृषि नीति में कृषि विकास दर निर्धारित की गई है 5.1 प्रतिशत। कुछ लोगों को लग रहा होगा 2013 अब नया आ गया होगा, जबकि नया नहीं, वही 2013 वाला ही चल रही है, 13 वाली ही चल रही है। और इसकी, इसका लक्ष्य कितना है? कृषि क्षेत्र में 5.1 प्रतिशत जो है विकास दर आपको जो है हासिल करनी है इसमें जो है कृषि विकास नीति के अंतर्गत। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे उत्तर प्रदेश में ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है। उत्तर प्रदेश में सिंचाई के प्रमुख साधनों का अवरोही क्रम, अर्थात जो सबसे ज़्यादा सिंचाई हो रहे हो वहाँ से कम। नलकूप पहले पर है, नहर है, फिर तालाब कुएँ हैं, फिर अन्य है। नलकूप यानी जो गांव में हम लोग टिब्बल कहते हैं, यही सबसे ज़्यादा सिंचाई नलकूप से होती है, अर्थात ग्राउंड वाटर। उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल कैश क्रॉप कौन सी है? गन्ना। भी न्यू जो है ये है कि चीनी उत्पादन में पहले जो है महाराष्ट्र प्रथम स्थान पर था, अब जो है आपका उत्तर प्रदेश आ गया है। प्रथम विकलांग या दिव्यांग विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? चित्रकूट। रामभद्राचार्य ने इसको स्थापित किया था, इन्हीं के नाम से स्थापित है।
गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट कॉलेज की स्थापना कहाँ की गई है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश में कंप्यूटर कंप्यूटर एडेड डिजाइनिंग परियोजना आ, का केंद्र कहाँ स्थित है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय अर्थात ओपन यूनिवर्सिटी किस नाम से जाना जाता है? राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन मुक्त विश्वविद्यालय। इसकी जो जो हेड ब्रांच है वो प्रयागराज इलाहाबाद में है, प्रयागराज में। संगीत शिक्षा हेतु उत्तर प्रदेश में जो पहला संगीत महाविद्यालय स्थापित हुआ था वह कौन सा था? भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय। इसकी स्थापना कब कब हुई थी? इसकी स्थापना जो है उन्नीस सौ उन्नीस सौ छाछठ में हुई थी, उन्नीस सौ छाछठ में। भातखंडे संगीत संस्थान संगीत संस्थान लखनऊ को डिम लखनऊ को डीम्ड विश्वविद्यालय कब बना दिया गया? दो हज़ार दो हज़ार में। और 2022 में इसे संस्कृत विश्वविद्यालय बना दिया गया। इसीलिए ये अब ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये अभी नवीन है और जो है संस्कृत विश्वविद्यालय बनाया गया है। उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रयागराज। कब स्थापना हुई थी? अठारह सौ छियासी, कांग्रेस की स्थापना के एक वर्ष बाद। उत्तर प्रदेश में बायोटेक पार्क कहाँ है? लखनऊ। एक एक जो है नैनो यूरी यूरिया वाला जो है पार्क है वो जो है आपका गाजियाबाद में है। ये वाला थोड़ा देखना है आपको, ये वाला क्योंकि इम्पोर्टेंट है। रानी रानी लक्ष्मीबाई बांध कहाँ स्थित है? बेतवा नदी पर। उत्तर प्रदेश में इंस्टीट्यूट ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? सहारनपुर में। सहारनपुर जो है कागज उद्योग के लिए काफ़ी फेमस है। उपोष्ण केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ में। लखनऊ में जो है काफ़ी संस्थान स्थित है, जैसे उपोष्ण बागवानी संस्थान है, ये बायोटेक है, बायोटेक पार्क है, और इसके अलावा एक विष अनुसंधान संस्थान है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध संस्थान शोध केंद्र कहाँ अवस्थित है? झांसी में। और एक चारा चारा एवं चारागाह अनुसंधान संस्थान भी झांसी में स्थित है। भारतीय दलहन शोध दलहन अनुसंधान संस्थान अवस्थित है कानपुर में। शीलाधर मृदा विज्ञान संस्थान स्थित है प्रयागराज में। कन्हैयालाल मणिकलाल केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ स्थित है? आगरा में। ये इम्पोर्टेंट है। और लकड़ी और काष्ठ के खिलौनों के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? वाराणसी। खेल के सामान मेरठ और पीतल की मूर्तियाँ मथुरा। इसके अलावा जो है पीतल की मूर्तियाँ जो है वो मुरादाबाद में भी काफ़ी फेमस है। मुरादाबाद मुरादाबाद को पीतल नगरी भी कहा जाता है। दिया सलाई उद्योग जो है आपका बरेली में है।
Doctor Ambedkar institute of technology for handicraft अवस्थित है कानपुर में। रेणुकूट, ये रेणुकूट जो है चित्रकूट में है आपका। यहाँ पर एल्यूमिनियम उत्पादन होता है। ऋषिकेश में एंटीबायोटिक का उत्पादन होता है। मेरठ में जो है खेल का सामान बनाया जाता है। अलीगढ़ के ताले फेमस हैं, ये तो खूब ही जानते होंगे अलीगढ़ के ताले। नेक्स्ट वाला हम लोग देखेंगे आंवला। आंवला जो है ये बरेली में पड़ता है, ये उर्वरक के लिए काफ़ी फेमस है। एक बरेली में एक और पड़ता है इज्जत नगर, इज्जत नगर ये भी काफ़ी फेमस है। किस चीज़ के लिए? पक्षी अनुसंधान संस्थान के लिए फेमस है। अगला देखते हैं मोदी नगर। मोदी नगर कहाँ है? आ, ये है अलीगढ़ में। मोदी नगर आपका कहाँ पड़, माफ़ करिए गाजियाबाद में। अगला देखते हैं मोदी नगर। मोदी नगर रबड़ उद्योग के लिए फेमस है। ये जो है आपका गाजियाबाद में है, गाजियाबाद में है। और बाराबंकी पॉलीफाइबर के लिए फेमस है। कानपुर विस्फोटक के लिए फेमस है। और फिरोजाबाद में जो है चू कांच की चूड़ियाँ बनाई जाती हैं। कानपुर में चमड़े का सामान बनाया जाता है। ये जो चमड़ा वाला है ये थोड़ा जो है कंफ्यूज हो जा कंफ्यूजन वाला है, क्योंकि जो लेदर टेक्नोलॉजी पार्क है वो बंथरा उन्नाव में है और जो लेदर पार्क है वो आगरा में है और चमड़े का सामान बनाया जाता है वो कानपुर में है। तो तीनों थोड़े कंफ्यूजन वाले पॉइंट हैं। नजीबाबाद ये जो है प्लाईवुड के लिए ये ज़्यादा फेमस है। नजीब नजीबाबाद आपका बिजनौर में स्थित है, बिजनौर। और सहारनपुर जो है कागज़ और लुगदी के लिए। इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्री जो है यह रायबरेली का है। और ट्रांसफार्मर फैक्ट्री झांसी में है। कृत्रिम अंग निर्माण निगम यह कानपुर में है। और उर्वरक कारखाना आपका फूलपुर में है। उत्तर प्रदेश में जिला पंचायत का अध्यक्ष निर्वाचित होता है, जिला पंचायत के सदस्यों द्वारा अपने में से निर्वाचित किया जाता है। और जिला पंचायत के सदस्यों का निर्वाचन कौन करता है? ये जो है जनता करती है। यानी उस जिले में जितनी पंचायतें जो पंचायतें होती हैं वहाँ की जो ग्राम सभाएं होती हैं वो लोग अपने में से निर्वाचित करती हैं। उत्तर प्रदेश में ग्राम प्रधान का निर्वाचन होता है पंचायत के पंचायत के सीमा क्षेत्र की निर्वाचन सूची में सम्मिलित सभी निर्वाचकों द्वारा पंचायत सीमा क्षेत्र के निर्वाचकों में से। किशोरी शक्ति योजना का शुभारंभ हुआ था उत्तर प्रदेश में। किशोरी शक्ति योजना का जो शुभारंभ हुआ था वह 2007 में हुआ था उत्तर प्रदेश में। और यह जो है ये 11 से 18 वर्ष की जो जितनी किशोरियां हैं उनके जो है सर्वांगीण विकास के लिए जो है, अर्थात मतलब न्यूट्रिशन भी, एजुकेशन भी और सिक्योरिटी भी।
गैंडे को पुनर्वासित करने का कार्य किस राष्ट्रीय उद्यान में चल रहा है? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। अभी दुधवा राष्ट्रीय उद्यान में एक जो है एलिफेंट रिजर्व भी घोषित किया गया है, ये इंपॉर्टेंट है। अब utter pradesh में दो एलिफेंट रिजर्व हो गए हैं, एक शिवालिक है बिजनौर तरफ और एक जो है तराई हो गया है, ये लखीमपुर दुधवा में पड़ता है। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार utter pradesh में पुरुष साक्षरता का प्रतिशत कितना है? तिहत्तर प्रतिशत। जो यूपी की साक्षरता है वह 67 परसेंट है और 10 बढ़ा दो तो जो है ये पुरुष का हो गया, मेल का हो गया, और 10 घटा दो यानी 57 तो ये फीमेल का हो गया। जनसंख्या 2011 के अनुसार utter pradesh के प्रमुख 10 लाखीय नगरों या नगरीय संकुल का सही क्रम कौन सा है? ये टोटल जो है सात हैं, 10 लाखीय नगरीय संकुल। सबसे बड़ा इसमें है कानपुर नगर, कंफ्यूजन हो जाता है लखनऊ से, जबकि कानपुर नगर है। 2011 की जनगणना के अनुसार utter pradesh का, utter pradesh का यह जिला सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला धारित करता है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ है? गाजियाबाद में। गाजियाबाद में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ है आपका? आपका है सबसे पूर्व में है। और सबसे कम जनसंख्या कहाँ है? वो महोबा में है। utter pradesh में क्षेत्रफल सर्वाधिक है, लखीमपुर खीरी का क्षेत्रफल सर्वाधिक है। utter pradesh की जनसंख्या 2011 जिन क्षेत्रों से कम, जिन देशों से कम है वो कौन-कौन से हैं? चीन हो गया, भारत हो गया, यूएसए हो गया और इंडोनेशिया। 2011 की जनगणना के अनुसार utter pradesh के अधिकतम घनी आबादी में न्यूनतम घनी आबादी वाले जिले क्रमशः हैं। अधिकतम घनी आबादी सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व कहाँ है? गाजियाबाद, और सबसे कम ललितपुर। जनसंख्या, अब देखिए जनसंख्या घनत्व गाजियाबाद में है, लेकिन सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ है? प्रयागराज में। और सबसे ज़्यादा, सबसे कम जनसंख्या कहाँ है? महोबा में। जनगणना 2011 के अनुसार utter pradesh के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? श्रावस्ती। जिस धार्मिक समुदाय का utter pradesh में तीसरा प्रमुख स्थान वह कौन सा है? सिख। utter pradesh का आगरा, प्रयागराज, कानपुर एवं लखनऊ में से वह नगर जो पुराने राष्ट्रीय महामार्ग दो पुनर्संख्या 19 यानी इसका नया नाम 19 है, द्वारा जोड़ा जाता है, लखनऊ। अब देखिए जो लेखपाल का पेपर था उसमें यही क्वेश्चन आया था कि जो है utter pradesh का सबसे बड़ा राष्ट्रीय राजमार्ग, तो उसमें था राजमार्ग संख्या 2, लेकिन ये गलत कर दिया गया था। जौनपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ एवं सोनभद्र में से वह जनपद जो प्रयागराज जनपद के साथ सीमा नहीं बनाता है, कौन सा हो जाएगा? सोनभद्र।
उत्तर प्रदेश के जिलों का उत्तर से दक्षिण सही अनुक्रम कौन सा है? देखिए उत्तर प्रदेश के जो अगर जो ज़िले देखो देखेंगे आप तो इसका जो है सही अनुक्रम कुछ इस तरह हो जाएगा। ये सबसे पहले इधर सिद्धार्थनगर है, फिर जो है संत कबीर नगर, फिर आजमगढ़, फिर गाजी गाजीपुर, फिर वाराणसी, मिर्जापुर, इसी तरह का आता है। तो आपका जो है आंसर क्या क्या हो जाएगा इसमें? इसमें देखिए सबसे पहले सिद्धार्थनगर, फिर संत कबीर नगर, फिर अंबेडकर नगर, फिर संत रवि है अंबेडकर नगर में भी पड़ता है। अंबेडकर नगर, अकबरपुर माती, कुशीनगर, पडरौना, भदोही, ज्ञानपुर, सिद्धार्थनगर, सिद्धार्थनगर, नौगढ़। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूछे जाते हैं। अब देखिए यहाँ पर है वह अनुसूचित जनजाति जो बिजनौर जिले में निवास करती है, इसमें है माहीगीर और बुक्सा या भोक्सा जनजाति। सुरहाताल पक्षी विहार कहाँ स्थित है? बलिया जिले में। एक सुरहाताल है, एक सुर सरोवर है। सुर सरोवर, यहाँ से कंफ्यूजन होती है। सुर सरोवर जो है वो आगरा में है। तो उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन सा है? हस्तिनापुर। जो हस्तिनापुर आपका वन्यजीव विहार है, ये मेरठ का जो आसपास का क्षेत्र है वो काफ़ी लंबा आके यहाँ पर पड़ता है। गाजियाबाद जनपद में आलमगीरपुर से प्राप्त पुरातात्विक सामग्री प्रतिबिंबित करती है हड़प्पा कालीन संस्कृति। ये इस तरह एक बार क्वेश्चन आया था कि हड़प्पा कालीन संस्कृति के जो उत्खनन है उत्तर प्रदेश में कहाँ से मिले हैं? उसका उत्तर है गाजियाबाद। उत्तर प्रदेश को समय समय पर किन नामों से किन नामों का का संबंध वर्षों से रहा है? तो उत्तर प्रदेश का संबंध किस नामों से रहा है? देखिए जो पहला नाम था वो 1836 में मिला था, उत्तर पश्चिमी प्रांत। फिर आगरा और अवध संयुक्त प्रांत पड़ा उन्नीस अठारह सौ सतहत्तर में, संयुक्त प्रांत पड़ा उन्नीस सौ सैंतीस में, और उत्तर प्रदेश नाम पड़ा ये था चौबीस अप्रैल 1950, और इसीलिए उत्तर प्रदेश स्थापना दिवस 2017 से मनाया जाता, माफ करें 24 जनवरी उत्तर प्रदेश। तो इसमें देखिए उत्पाद और केंद्रों की जो है सूची मिलान करनी है। टेराकोटा गोरखपुर, टेराकोटा से जो है कुछ मूर्तियाँ टाइप की बनाई जाती हैं। लकड़ी के खिलौने वाराणसी, चीनी मिट्टी के बर्तन चिन्हट, और चीनी और मिट्टी के बर्तन कहाँ हैं? खुर्जा। कांच का सामान फिरोजाबाद। अब देखिए नृत्य हम लोग देखेंगे इसमें। घुरिया नृत्य जो है वह बुंदेलखंड में है। अधिकतर जो नृत्य हैं वो सारे बुंदेलखंड में है। बस आपको चरकुला याद रखना है। एक तो चरकुला याद रखना है जो कि ब्रज से संबंधित है, और इसमें जो है क्या होता है कि रथ के पहिए पर घड़े वगैरह रख के जो है महिलाएं डांस करती हैं। और एक आपको नटवरी याद रखना है जो कि पूर्वांचल का है। बाकी सारे जो है बुंदेलखंड क्षेत्र के हैं। कार्तिक एक लोक नृत्य है बुंदेलखंड क्षेत्र का। बनारस घराने से संबंधित कौन कौन है? ये हैं मोतीबाई, रसूल रसूलन बाई, सिद्धेश्वरी देवी। इसके अलावा गिरिजा देवी भी हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गिरिजा देवी।
नेक्स्ट हम लोग देखेंगे क्वेश्चंस। देखिए ये जो है व्यक्ति हैं और इनसे संबंधित जो है क्षेत्र दिया गया है। तो जोश जो है वो मलिहाबाद से संबंधित थे। ये सारे जो है art and culture, Uttar Pradesh के आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड है। रघुपति सहाय फिराक ये जो है गोरखपुर से संबंधित हैं। जिगर जो है वो मुरादाबाद के हैं और चकबस्त जो है वो लखनऊ के हैं। उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत कौन सा है? बिरहा। और बिरहा लोकगीत किस कहाँ का है? ये पूर्वांचल का है। रसिया कहाँ का है? ब्रजभूमि का। और आल्हा कहाँ का है? बुंदेलखंड का। कजरी कहाँ का है? अवध का। अब देखिए कजरी, अवध और बिरहा पूर्वांचल, ये दोनों याद रखने हैं, यही में कंफ्यूजन हो जाता है। आल्हा महोबा, रसिया बनारस, बरसाना, माफ़ करिए, रसिया बरसाना, कजरी मिर्जापुर, देवा बाराबंकी, देवा शरीफ बाराबंकी। उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ में। और मोतीलाल नेहरू मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ स्थित है? लखनऊ में। मौलाना मौलाना मोहम्मद अली जौहर विश्वविद्यालय के नाम से एक अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थान की स्थापना की गई है। कहाँ? रामपुर में। और एक और राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना अलीगढ़ में की गई है। इसका आपको नाम बताना है राज्य विश्वविद्यालय। उत्तर प्रदेश में ये जाट हैं, ये भी मैं बताया दे रहा हूँ। उत्तर प्रदेश में जैन और बौद्ध धर्म दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौन सा है? कौशाम्बी। भारत कला भवन संग्रहालय कहाँ अवस्थित है? वाराणसी। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला पुरुष जनसंख्या का अनुपात कितना है? 912। बिड़ला समूह द्वारा एक 600 मेगावाट क्षमता के ताप विद्युत संयंत्र का निर्माण किया गया था, जिसकी क्षमता वर्तमान में 1200 मेगावाट है तथा अब इस तथा अब यह रिलायंस पावर के स्वामित्व में है। यह है रोजा में। विद्युत संयंत्रों में से गैस आधारित कौन सा है? औरैया में, औरैया वाला संयंत्र और दादरी वाला संयंत्र। औरैया में एक जो है फ्लोटिंग सौर संयंत्र भी स्थापित किया जा रहा है औरैया में, ये करंट का है। उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज कौन से हैं? एंडालुसाइट, डायस्पोर, लाइमस्टोन, डोलोमाइट। ये डोलोमाइट जितने अधिकतर जो ये खनिज हैं ये जो है उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर वाली बेल्ट में ही पाए जाते हैं। कोयला सोनभद्र, बलुआ पत्थर मिर्जापुर, सिलिका बालू प्रयागराज। उत्तर प्रदेश में सीमांत कृषक किसे कहा जाता है? जिनके पास एक हेक्टेयर से कम भूमि होती है। और लघु कृषक कौन से होते हैं? एक से दो हेक्टेयर भूमि वाले जो होते हैं वो लोग लघु कृषक होते हैं। अब देखिए अगला हम लोग इधर देख लेंगे।
उत्तर प्रदेश में देश में उत्तर प्रदेश अग्रणी उत्पादक है किस चीज़ का? आलू, गेहूं, गन्ना और कुल खाद्यान्न। अब इसके साथ में यहाँ पर चीनी भी आ गया है। लाल मिट्टियाँ, इसके अलावा अमरूद का भी उत्पादन उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा ज़्यादा होता है। अमरूद, आम, लाल मिट्टियाँ पाई जाती हैं, कहाँ पाई जाती हैं? मिर्जापुर और झांसी जनपद में। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल कौन सी है? गेहूं। और सेकेंड फसल कौन सी है? चावल। उत्तर प्रदेश का परीक्षा बांध कहाँ अवस्थित है? आ, किस नदी पर अवस्थित है? बेतवा। कहाँ पर? ललितपुर। गंगा नदी के किनारे बसा शहर वाराणसी, इसके अलावा कानपुर भी है। गोमती के किनारे पर बसा शहर सुल्तानपुर, राप्ती गोरखपुर, सरयू अयोध्या। राप्ती वाला पूछा जाता है। उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना गोकुल बैराज परियोजना। चक्र तीर्थ कहाँ स्थित है? नैमिषारण्य, नैमिषारण्य ये जो है सीतापुर में आपका है, सीतापुर। गोविंद देव मंदिर कहाँ है? वृंदावन। सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ है? फतेहपुर सीकरी आगरा। जैन एवं बौद्ध मंदिर कहाँ है? कौशाम्बी। प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर कहाँ मेला लगता है? देवा शरीफ बाराबंकी। सारनाथ कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया है। सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय बनारस हिंदू विश्वविद्यालय सन 1916। हिंदुस्तानी एकेडमी, जिसे भारतीय भाषाओं की रक्षा तथा विकास विकास हेतु स्थापित किया गया था, स्थित है प्रयागराज में। पहरिया जनजाति निवास करती है सोनभद्र में। जो पहरिया है एक सहरिया है, सहरिया ये जो है आपकी ललितपुर की है। पहरिया सोनभद्र और सहरिया ललितपुर। उत्तर प्रदेश में रेणुकूट में हिंडाल्को की स्थिति का प्रमुख कारण क्या है? शक्ति स्रोत अर्थात कोयला। इसमें जो है मिर्जापुर में, माफ करिए ये सोनभद्र में जो है रेणुकूट में हिंडाल्को एल्यूमिनियम संयंत्र है और इसी के पास में सिंगरौनी है, वहाँ पर कोयला पाया जाता है। लखनऊ योजना का संबंध किससे है? सड़क योजना से, सड़क विकास से संबंधित है। कर्मा जिस क्षेत्र का लोक नृत्य है उसमें समाविष्ट है सोनभद्र। कर्मा कहाँ का लोक नृत्य है? सोनभद्र का। और ये जो है किस जनजाति द्वारा किया जाता है? खरवार जनजाति द्वारा ये किया जाता है। कनक भवन कहाँ है? अयोध्या में। और आपका कामदगिरी पर्वत कहाँ स्थित है? चित्रकूट में। कलिंजर दुर्ग कहाँ है? बांदा में। और देवा शरीफ कहाँ है? बाराबंकी। सैयद सलार मेला आयोजित होता है बहराइच में। सैयद सलार मेला बहराइच में। पा, पारंपरिक मेला और उसके आयोजन स्थल आपको इसमें जो है मैच कराने हैं।
देखिए, पशु मेला बटेश्वर आगरा और ध्रुपद मेला वाराणसी, गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर और माघ मेला तो प्रयागराज, झूला मेला वृंदावन, देवा मेला यानी देवा शरीफ मेला कहाँ होता है? बाराबंकी में। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर। अमीर खुसरो कहाँ का था? एटा का। बहुत लोग कासगंज लगा देते हैं, लेकिन जो है कासगंज और एटा का डिवीज़न हो गया, तब जो जहाँ पर ये अमीर खुसरो पैदा हुआ था वो एटा में पड़ता है। मिर्जा गालिब आगरा, जोश मलिहाबाद। मलिहाबाद कहाँ है? लखनऊ में। मलिहाबाद के आम बहुत फेमस है। आगरा स्थित दयालबाग का संबंध किससे है? राधा स्वामी पंथ से संबंधित है। अब देखिए, स्वतंत्रता पूर्व जो कांग्रेस अधिवेशन हुए थे उन वो और जो मतलब इसमें कहाँ पर हुए थे उसका जो है मिलान करना है। देखिए, जो अधिवेशन हुए थे उत्तर प्रदेश में वो हुआ था 1988, 1992, 2010, फिर 1905, फिर 1899, 1916, 1936, 1925 और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ छियालीस। अब देखिए, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है आपका 101 है 1905। जो 1905 वाला जो है अधिवेशन है ये वाला इम्पोर्टेंट है। इसकी जो है अध्यक्षता किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले। और इसके बाद में जो है जो 1916 वाला इम्पोर्टेंट है जिसमें जो है लखनऊ पैक्ट साइन हुआ था, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? अंबिका चरण मजूमदार। और 1925 की जो थे वो जो है पहली भारतीय महिला जिन्होंने जो है कांग्रेस की अध्यक्षता की थी वो थी सरोजिनी नायडू। इसके पहले एनी बेसेंट कर चुकी थी लेकिन वो भारतीय नहीं थी। और 1946 मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, ये जो है 1940 से लेके 1946 तक जो है अध्यक्ष रहे हैं। ये था मेरठ में। अब देखिए, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कहाँ है? प्रयागराज में। गोविंद वल्लभ पंत सागर अवस्थित है सोनभद्र जनपद। और आगरा में जो है, आगरा किस लिए प्रसिद्ध है? पर्यटन के लिए। कानपुर चमड़ा, मेरठ खेलकूद का सामान, मुरादाबाद धातु पात्र, मुरादाबाद को पीतल नगरी भी बोलते हैं। मिट्टी के बर्तन खुर्जा और काष्ठ नक्काशी सहारनपुर, काष्ठ पादुका पीलीभीत, जरी का सामान बरेली। वर्तमान में लखनऊ में निम्न है। लखनऊ में क्या क्या है? जल संस्थान है, नगर निगम है, विकास प्राधिकरण है, लीडा जिसको कहते हैं, और जिला नगरीय विकास अभिकरण है।
बनारस लोकोमोटिव वर्क्स, ये जो है वाराणसी में है। इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज़ नैनी में है, नैनी प्रयागराज। और तेल शोधन संयंत्र कहाँ है? मथुरा। और यमुना एक्सप्रेसवे ग्रेटर नोएडा से आगरा तक है। भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ है? झांसी में। बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था कहाँ? सरधना। और ये आपका बेगम समरू चर्च जो है कहाँ पड़ता है सरधना में? मेरठ में। उत्तर प्रदेश में एक बब्बर शेर सफारी, मल्टीपल सफारी स्थापित किया गया है इटावा में। नाइट सफारी अभी स्थापना हुई है कुकरैल में, लखनऊ में। अगला हम लोग देखेंगे। उत्तर प्रदेश में विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ किया गया है दिसंबर 2005 में। उत्तर प्रदेश विकास केंद्र परियोजना का शुभारंभ किया गया है। राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर, दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं झांसी में। ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में बौद्ध परिपथ में कौन कौन से जो है जगह शामिल हैं? कपिलवस्तु, कुशीनगर, सांकिया, श्रावस्ती, सारनाथ और कौशाम्बी। उत्तर प्रदेश का वह जनपद जहां अल्पसंख्यक समुदाय का सर्वाधिक केंद्रीकरण है, रामपुर। रामपुर या चाकू होता है ना। उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल कौन सी हैं? सरोजिनी नायडू। और प्रथम जो है मुख्यमंत्री कौन थे? गोविंद वल्लभ पंत। स्थान और स्मारक बताना है। कौशाम्बी में कौन सा जो है, है बौद्ध का स्थान? घोषिता राम। और कुशीनगर में कौन सा है? रानाभर स्तूप। और सारनाथ में धमेक स्तूप, श्रावस्ती में सहेत महेत। जनगणना 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के आधार पर उत्तर प्रदेश के जिस जिले में साक्षरता दर उच्चतम है वह कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर। सबसे ज़्यादा जो है जो टर्सरी सेक्टर के जो जॉब्स हैं वो गौतम बुद्ध नगर में ही है, तो इसीलिए साक्षरता दर तो उच्चतम होगी ही। सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ है? मेरठ। लखनऊ में कौन सा हवाई अड्डा है? अमौसी। वाराणसी में बाबतपुर और कानपुर में चकेरी, आगरा में खेरिया। कानपुर और आगरा ये दो ज़्यादा आते हैं। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन कौन सा है? सारस। अभी जो है सारस के जो है संरक्षण वगैरह के लिए जो है गोरखपुर में एक जो है पार्क बनाया जा रहा है सारस के लिए अलग से। सही सुमेलित हैं कौन कौन से हैं? एक वृंदावन मंदिर, यह जो है मथुरा में है। जेके मंदिर कानपुर में है। विश्वनाथ मंदिर वाराणसी में है। देवी पाटन मंदिर तुलसीपुर में है। तुलसीपुर कहाँ है आपका? बलरामपुर। बलरामपुर।
फर्रुखाबाद किस लिए जाना जाता है? हाथ की छपाई के लिए। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों का उनकी जनसंख्या आकार के संदर्भ में अवरोही क्रम क्या है? तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ है? प्रयागराज में। उसके बाद मुरादाबाद, उसके बाद गाजियाबाद, फिर आजमगढ़। गाजियाबाद में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व तो है, लेकिन एरिया कम है, इसीलिए आपको जनसंख्या में तीसरे स्थान पर मिलेगा। और पहले स्थान पर प्रयागराज, फिर मुरादाबाद। सबसे ज़्यादा ग्रामीण जनसंख्या जो है वो भी प्रयागराज में है। उत्तर प्रदेश में नगरीय जनसंख्या की उच्चतम वृद्धि दर कब रही है? 1971 से 1981 ईस्वी के दौरान। और जो है, जो आर्थिक वृद्धि दर थी उत्तर प्रदेश की, वो कौन सी पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक थी? दसवीं पंचवर्षीय योजना। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, इसमें से देखिए सही कथन क्या है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उद्योगों का सर्वाधिक केंद्रीकरण है, ये तो सही बात है। और औद्योगिक दृष्टि से बुंदेलखंड सर्वाधिक पिछड़ा हुआ क्षेत्र है, सही बात है। हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव कहाँ मनाया जाता है? आगरा में। उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना का प्रारंभ कब हुआ था? 2001 में। अब जो है एक जो है उद्योग बंधु, उद्योग बंधु का जो है शुभारंभ किया गया है। एक सौ दो, एक सौ दो उद्योग बंधु जो है बनाए गए हैं 2023, ये आपको याद रखना है। भारत में उत्तर प्रदेश को खाद्यान्न उत्पादन में प्रथम स्थान प्राप्त है। आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? प्रतापगढ़। उत्तर प्रदेश में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जहाँ स्थापित किया गया है वह जगह कौन सी है? प्रयागराज। और विधि विश्वविद्यालय कहाँ है? प्रयागराज। उर्दू को उत्तर प्रदेश की राजभाषा के रूप में सरकारी मान्यता कब मिली? 1989 में। और उर्दू संस्थान की स्थापना 1972 में की गई थी। उत्तर प्रदेश में देश के प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना गाजियाबाद। उत्तर प्रदेश में नॉलेज पार्क कहाँ है? ग्रेटर नोएडा। दिया सलाई उद्योग कहाँ है? बरेली में। गैसोहॉल की पायलट परियोजना उत्तर प्रदेश में कहाँ आरंभ की गई है? आंवला बरेली। उर्वरक कहाँ है? आंवला बरेली। और एक उर्वरक जो है आपका नैनी में भी है। तालीम उत्तर प्रदेश सरकार की एक योजना है, किस क्षेत्र से संबंधित है? दूरदर्शन द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा प्रदान करने हेतु प्रारंभिक स्तर के सभी छात्रों को उर्दू भाषा से परिचित कराने हेतु। अब देखिए जो तालीम वर्ड ही थोड़ा जो है उर्दू वाला लग रहा है, तो ये उर्दू भाषा से संबंधित है और दूरदर्शन वाला है।
दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? लखीमपुर खीरी जनपद। और यहीं पर जो है तराई जो है जो हाथी रिजर्व है, ये बनाया गया है, तराई एलिफेंट रिजर्व। दुधवा बाघ अभ्यारण्य अवस्थित है लखीमपुर बहराइच में। उत्तर प्रदेश में शहीद चंद्रशेखर आजाद नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ है? उन्नाव। और सबसे बड़ा पक्षी विहार भी है। 2001 से 2011 के दौरान उत्तर प्रदेश में साक्षरता प्रतिशत में कितनी वृद्धि हुई है? ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत। और कितनी साक्षरता दर हो गई है? Fifty sixty seven percent, sixty seven percent. और महिला की दस परसेंट कम और पुरुष की दस परसेंट प्लस। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला साक्षरता fifty seven percent, fifty seven point two. Uttar Pradesh का सबसे घना बसा जिला अर्थात सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व है गाजियाबाद का। और मिनिमम कहाँ का है? आपका महोबा। जनसंख्या घनत्व और जनसंख्या वाला अंतर याद रखिए। जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा गाजियाबाद और जनसंख्या सबसे ज़्यादा कहाँ है? प्रयागराज। जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा सबसे कम कहाँ है? महोबा। सबसे कम जनसंख्या कहाँ है? आ, आ, ये है ये है आपका ललितपुर है। ललितपुर में है आपका सबसे कम जनसंख्या घनत्व। ललितपुर में सबसे कम जनसंख्या घनत्व है। और सबसे कम जनसंख्या कहाँ है? महोबा में। कहाँ है आपका? महोबा। अनुषंगी नगर कौन सा है? गाजियाबाद। भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है कानपुर में। भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? कानपुर में। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में मंडलों और जनपदों की संख्या कितनी है? ये उत्तर प्रदेश में पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट है और अट्ठारह मंडल हैं। और नगर निगम की नग, निगम कितने हैं? सत्रह। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियों की संख्या सर्वाधिक जनजातियों की संख्या कौन सी है? गोंड। इससे पहले जो है थारू थे, अब गोंड हो गए हैं क्योंकि अभी जल्दी में जो है कुछ डिस्ट्रिक्ट जो पूर्वांचल की कुछ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर गोंड जाति को जो है जनजाति का दर्जा दे दिया गया है। इसीलिए सबसे बड़ा जनजातीय समूह कौन सा हो गया है? गोंड। बखीरा पक्षी विहार कहाँ स्थित है? यह है संत कबीर नगर। लोक नृत्य राहुला का संबंध है उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड से। देखिए जितने नृत्य या फिर आएंगे सब अधिकतर बुंदेलखंड के होंगे, बस कुछ हैं वो जो है कुछ ब्रजमंडल के हैं, कुछ पूर्वांचल के हैं और कुछ अवध के हैं, बस इतना याद रखना है। उत्तर प्रदेश का चरकुला लोक नृत्य कहाँ का है? ब्रजमंडल का। चरकुला वही महिलाएं जो है रथ के पहिए पर जो है घड़ा रख के जो है डांस करती हैं, ये जो इस तरह के घड़ा रखे घड़े रखे रहते हैं। लच्छू महाराज कहाँ, लच्छू महाराज का संबंध किससे है? कथक से। फयाज खान, ध्रुपद और तलत मसूर, गजल, सिद्धेश्वरी देवी, ठुमरी। सिद्धेश्वरी देवी के अलावा गिरिजा देवी, गिरिजा देवी, इनका भी संबंध ठुमरी से ही है, ये भी बनारस घराने के हैं।
बिरहा का, बिरहा कहाँ गाया जाता है? भोजपुर में, अर्थात पूर्वांचल में। मल्होर ब्रज में, कजरी अवध में, रसिया कौरवी या फिर जो है ये जो है इलाका जो मेरठ का है क्षेत्र, वहाँ पर है रसिया, और ये मथुरा में भी है। गैर सी एस आई आर संस्थान जो लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित है, I I S R, I I S R ये जो है गैर सी एस आई आर संस्थान है। उत्तर प्रदेश जलवायु की दृष्टिकोण से कितने भागों में विभाजित है? छः। छः जो है जलवायु, शस्य जलवायु क्षेत्र है। महर्षि वाल्मीकि का आश्रम कहाँ है? कानपुर के बिठूर में। उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित है नरौरा बुलंदशहर में। उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के सीमित भंडार की खोज की गई ललितपुर जिले में। सबसे जो है जो, जो उत्तर प्रदेश का मैप है इस तरह आप देखेंगे, ये नीचे वाला ललितपुर है, ये वाला। यूरेनियम तांबा यहीं पाया जाता है। बटेश्वर मेला आगरा, देवा मेला, देवा शरीफ मेला बाराबंकी, हरिदास जयंती वृंदावन, नौचंदी मेला मेरठ। उत्तर प्रदेश शासन द्वारा जिस आयु वर्ग तक के बच्चों को प्राथमिक शिक्षा उपलब्ध कराने में उच्च प्राथमिकता दी जा रही है वह कौन से है? यह है चौदह वर्ष तक की उम्र के। हिंडाल्को स्थापित है रेणुकूट सोनभद्र में। उत्तर प्रदेश उद्योग बंधु योजना का उद्देश्य क्या है? औद्योगिक इकाइयों की समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करना। अब इसी के साथ में उद्योग मित्र भी जो है जो है बनाए गए हैं, 102 उद्योग मित्र अभी बताया गया है। उत्तर प्रदेश शासन ने संगीत रत्न पुरस्कार जिसकी स्मृति में किसकी स्मृति में प्रारंभ किया है? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां। चुनारगढ़ में अनूप वेदिका स्थित है, वे कहाँ है? भरतहरि, भरतहरि जो है में भरतहरि ने जो है भरतहरि की जो है चुनारगढ़ में अनूप वेदिका स्थापित है। काशीराम कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। इसका नया नाम जो है अब जो है बांदा कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय हो गया है, यह है बांदा में। चावल के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? द्वितीय। उत्तर प्रदेश में संतरे एवं लीची का प्रमुख उत्पादक जिला कौन सा है? सहारनपुर। निचली गंगा नहर का उद्गम कहाँ है? नरौरा बुलंदशहर। गोविंद वल्लभ पंत सागर परियोजना पिपरी सोनभद्र। उत्तर प्रदेश का मानचेस्टर किसे कहा जाता है? कानपुर नगर को। Indian Institute of Vegetable Research कहाँ स्थित है? वाराणसी। उत्तर प्रदेश में मिड डे मील का मिड डे मील कार्यक्रम का शुभारंभ कब किया गया था? उन्नीस सौ पंचानवे।
उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना का निर्माण किया गया है किस नदी पर? बेतवा नदी पर। एक राजघाट परियोजना भी बेतवा नदी पर है। भारत में लोकसभा और राज्यसभा में सर्वाधिक सर्वाधिक प्रतिनिधि किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। लोकसभा में 80 और राज्यसभा में 31। उत्तर प्रदेश में होली के त्यौहार पर लठमार होली कहाँ मनाई जाती है? बरसाना। गुरु द्रोणाचार्य का जन्म स्थान कहाँ है? फर्रुखाबाद। 50 लाख से अधिक जनसंख्या वाला उत्तर प्रदेश का जिला कौन सा है? प्रयागराज। अब देखिए, सबसे बड़ा नगरीय संकुल कौन सा है? कानपुर नगर। और जो 50 लाख से अधिक जनसंख्या वाला जो नगर है, वो जो डिस्ट्रिक्ट है, वो नगरीय संकुल था, ये डिस्ट्रिक्ट है, वो जो है आपका कौन सा है? प्रयागराज। भूगर-, भूगर्भिक दृष्टि से उत्तर प्रदेश प्राचीनतम भूखंड है गोंडवाना लैंड का। प्राचीन जलोढ़ मिट्टी ऊंचाई वाले भागों में पाई जाने वाली मिट्टी को क्या कहते हैं? राढ़। प्राचीन जलोढ़ को क्या कहते हैं? एक जो नवीन जलोढ़ होती है वो उसे कहते हैं खादर, और जो पुरानी होती है उसको कहते हैं बांगर। तो ये जो राढ़ है वो बांगर मृदा है। चलास नामक घास बहुतायत मात्रा में पाई जाती है बुंदेलखंड, जहाँ पर बहुत कड़ी पथरीली मिट्टी होती है, बीच में कहीं कहीं छोटे छोटे जो है हरी घास के कुछ मैदान होते हैं और ये घास काफ़ी मुलायम होती है, इसी को चलास कहते हैं। वायु अपरदन से उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक प्रभावित जिले कौन कौन से हैं? मथुरा और आगरा। गौतम बुद्ध नगर का हेडक्वार्टर कहाँ है? नोएडा में। सिद्धार्थनगर का नौगढ़ में, संत कबीर नगर का खलीलाबाद में, अमरोहा का अमरोहा में ही है। ये संत कबीर नगर वाला याद रखना है, खलीलाबाद। उत्तर प्रदेश में विधान राहुल सांकृत्यायन संस्थान संग्रहालय कहाँ स्थित है? गोरखपुर में। गीता प्रेस गोरखपुर। और कल्याण पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? गोरखपुर से। नाथ नगरी किसे के रूप में कौन है? गोरखपुर में। यही बाबा गोरखनाथ है जिसके जो है पुजारी वो थे, आ, क्या नाम इनका, योगी आदित्यनाथ। संत कबीर की निर्वाण स्थली कौन सी है? मगहर। महर्षि दधीच आश्रम कहाँ स्थित है? सीतापुर में। नैमिषारण्य कहाँ स्थित है? सीतापुर में। नैमिषारण्य नैमिषारण्य में ही जो है चक्रतीर्थ आपका स्थित है। एक हाथ में रुमाल तथा दूसरे हाथ में आईना लेकर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? छपेली। कहार जाति द्वारा मांगलिक अवसरों पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? धीवर। कहाँ का है? बुंदेलखंड। आयुर्वेद महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? झांसी में। दीपावली को शोक के रूप में कौन मनाते हैं? थारू। थारुओं में बदला विवाह प्रचलित है, बदला विवाह।
बदलाव विवाह में क्या होता है कि ये दो भाई बहन है, इधर दो भाई बहन है, ये सब आपस में जो है ये शादी कर लेंगे। उत्तर प्रदेश में थारू विकास परियोजना का प्रारंभ कब किया गया था? 1980 में। उत्तर मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? प्रयागराज में। पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? गोरखपुर में। कन्हार सिंचाई परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़। कन्हार सिंचाई परियोजना जो है ये आपका सोनभद्र में है, आपका सोनभद्र में है। उत्तर प्रदेश में न्यूनतम सीमा रेखा को स्पर्श करने वाला जो है जो राज्य है वो है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की सीमा आपकी सहारनपुर से टच होती है। और जो सर्वाधिक जो है जो वह राज्य जो उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जिलों से टच होता है वह है मध्य प्रदेश। और हाँ, जो वह जो है डिस्ट्रिक्ट जो सर्वाधिक राज्यों से स्पर्श स्पर्श होता है वह है आपका सोनभद्र। और वह जिला जो उत्तर प्रदेश के ही सर्वाधिक जिलों से टच होता है वह है आपका बदायूं। सर्वाधिक प्रदेशों को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है? सोनभद्र। उत्तर प्रदेश में अधिक क्षेत्रफल वाले कौन से हैं? उत्तर प्रदेश से अधिक क्षेत्रफल वाले राज्य कौन से हैं? राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है। प्लाईवुड का निर्माण किससे किया जाता है? काजू की लकड़ी से। झांसी नगर निगम, झांसी क्या है? नगर निगम है। मछली शहर आपका जौनपुर में है, ये यहाँ पर नगर पंचायत है। टुंडला जो है ये जो है यहाँ नगर पालिका परिषद है। और जो सफाई क्षेत्र है वहाँ पर क्षेत्र समिति है। उत्तर प्रदेश में खरीफ फसलों की बुआई कब होती है? जून जुलाई के दौरान। एक ये ट्रिक है, खर्जा में ओ माँ, खर्जा में ओ माँ। तो ये खरीफ फसल मई और रबी फसल अक्टूबर और जा अर्थात जायद फसल खर्जा में ओ माँ, मई अक्टूबर, फिर के बाद में फिर मई, मार्च, फिर आपकी आ जाता है मार्च। नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे। सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? लखनऊ में। लेप्रोसी इंस्टीट्यूट कहाँ है? आगरा में। मोतीलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ है? प्रयागराज में। Indian Institute of Sugar Technology कहाँ है? कानपुर में। और ये जो शुगर टेक्नोलॉजी कानपुर में है और जो शुगर केन है, शुगर केन रिसर्च ये आपका लखनऊ में है। और शुगर केन रिसर्च काउंसिल जो है आपकी काउंसिल, ये आपकी शाहजहाँपुर में है। तो काउंसिल शाहजहाँपुर में, शुगर केन रिसर्च जो है लखनऊ में, और जो शुगर है वो कानपुर में है आपका। उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से हैं? चरकुला, कर्मा और दादरा।
आल्हा कहाँ है? बुंदेलखंड का। बिरहा, पूर्वांचल, चैती, ब्रज, कजरी, अवध। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातीय जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है? सोनभद्र। देखिए जो एसटी सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश में वो सोनभद्र में है, और सबसे ज़्यादा जो एससी जनसंख्या है, सबसे ज़्यादा एससी जनसंख्या वो सीतापुर में है। भारत सरकार ने उत्तर प्रदेश की 10 नई आदिवासी जनजातियों को अनुसूचित जनजाति के रूप में कब सूचीबद्ध किया था? 2003 में। इससे पहले जो है 5 अनुसूचित जनजातियां थीं और 2003 के बाद में 10 हो गई 15। उत्तर प्रदेश में प्रथम जैव प्रौद्योगिकी पार्क अर्थात बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ स्थापित किया गया है? लखनऊ में। देखिए अब बिठूर कहाँ पर है? बिठूर किसकी, किस नदी के किनारे है? गंगा नदी के किनारे। जौनपुर, गोमती, कौशाम्बी, यमुना, प्रतापगढ़, सई नदी की, ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 1903 में भारतवर्ष की प्रथम चीनी मिल की स्थापना की गई थी प्रतापपुर देवरिया। उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कहाँ हुई है? कानपुर में। डायरेक्टरेट ऑफ पल्सेस रिसर्च अर्थात जो दाल अनुसंधान है वह कानपुर में है आपका। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान कहाँ है? बरेली के इज्जत नगर में। पशु चिकित्सा। भारतीय गन्ना अनुसंधान, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश के वाराणसी, जौनपुर, प्रयागराज एवं गाजीपुर जनपदों में से क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? वाराणसी। वैसे अगर जो उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा जिला कौन सा होगा? हापुड़। इसको जो है कुछ लोग भदोही से कंफ्यूज कर देते हैं, लेकिन हापुड़ होगा। उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब बनाया गया था? 1989 में। और उर्दू संस्थान कब स्थापित किया गया था? बहत्तर में। उत्तर प्रदेश के वे जनपद जहां भोक्सा जनजाति पाई जाती है, बिजनौर और आगरा में। उत्तर प्रदेश की फसल सघनता कितनी है? एक सौ बासठ प्रतिशत। उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? छः। कौन कौन से हैं? आचार्य नरेंद्र देव यूनिवर्सिटी, यह है अयोध्या में, और सरदार वल्लभ भाई पटेल यह है मेरठ में, चंद्रशेखर आज़ाद यूनिवर्सिटी यह है कानपुर में, बांदा में है, और सैम हिगिन बॉटम यूनिवर्सिटी है प्रयागराज में, नैनी में, और रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय है झांसी में। कौमी आवाज़ पत्र का प्रारंभ किसने किया था? रफ़ी अहमद किदवई और जवाहरलाल नेहरू। उत्तर प्रदेश का वह जनपद जहां भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी, बलिया में। इसकी स्थापना किसने की थी? चित्तू पांडे। उत्तर प्रदेश के मैनपुरी, बहराइच, बदायूं और श्रावस्ती जिलों में से से जनगणना 2011 के अनुसार निम्नतम साक्षरता श्रावस्ती में है। निम्नतम साक्षरता उत्तर प्रदेश में कहाँ है? श्रावस्ती में। भारत के जिस राज्य में आलू का सर्वाधिक उत्पादन होता है वह है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो है आलू के उत्पादन में, गेहूं के उत्पादन में जो है वह प्रथम स्थान पर है। अमरूद के उत्पादन में भी प्रथम स्थान पर है, आम के उत्पादन में भी प्रथम स्थान पर है, और अब चीनी के उत्पादन में भी प्रथम स्थान पर हो गया है।
आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ है? मेरठ में। घास एवं चारा और चारागाह अनुसंधान संस्थान आ, ये झांसी में। और जो सब्जी या फिर वेजिटेबल वाला है वह है वाराणसी में। दाल वाला है अनुसंधान संस्थान वो कानपुर में है और जो वनस्पति शोध संस्थान है वह लखनऊ में है। गन्ना अनुसंधान काउंसिल, देखिए जो काउंसिल है वो शाहजहाँपुर में है और जो गन्ना अनुसंधान संस्थान है वह जो है आपका लखनऊ में है। अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिला मुख्यमंत्री रही हैं? दो रही हैं। एक जो है मायावती रही हैं और एक सुचेता तक सुचेता कृपलानी रही। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे। उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? नलकूप है। गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ है? नोएडा में। उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम प्रथम अध्यक्ष कौन थे? पुरुषोत्तम दास टंडन। शाकंभरी देवी मेला कहाँ लगता है? सहारनपुर। प्रयागराज स्थित अल्फ्रेड पार्क का पुनः नामकरण किस नाम से किया गया है? चंद्रशेखर आजाद पार्क। विख्यात भारत माता मंदिर कहाँ है? वाराणसी। उत्तर प्रदेश से संबंध शास्त्रीय नृत्य प्रारूप कौन सा है? कथक। कथक जो है उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। उर्दू अकादमी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ बहत्तर। उत्तर प्रदेश में विश्वविद्यालयों की संख्या जिनके नाम पर जिनके नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर के नाम पर रखे गए हैं, दो हैं। एक जो है केंद्रीय जो है केंद्रीय विश्वविद्यालय है, ये लखनऊ में है और एक आगरा में है डॉक्टर अंबेडकर यूनिवर्सिटी के नाम से। उत्तर प्रदेश खादी ग्रामोद्योग बोर्ड की स्थापना 1960 में की। आर्यभट्ट नक्षत्रशाला कहाँ है? रामपुर में। और पेपर टेक्नोलॉजी संस्थान कहाँ है? सहारनपुर। उत्तर प्रदेश विज्ञान नगरी अवस्थित है लखनऊ। बुद्ध ने अपने जीवन के अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? वैशाली। कल्पी नगर कहाँ स्थित है? यमुना नदी के तट पर। डॉक्टर राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी कहाँ दी गई थी? गोरखपुर में। जो सोनभद्र जिले को स्पर्श करती है किन राज्यों की सीमा? चार राज्यों की सीमाएं स्पर्श करती हैं। कौन कौन सी हैं ये आपको बताना है, वैसे बता दे रहा हूँ। ये मध्य प्रदेश है, फिर झारखंड है, छत्तीसगढ़ है और ये बिहार है। उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? विशंभर दयाल। पंचायती राज प्रणाली में पंचायत समिति पंचायत समिति गठित होती है खंड स्तर पर। दादरी, चुनार, तुर्क, डाला सभी कारखा सभी कारखाने हैं जो उत्पादित करते हैं सीमेंट। निम्नलिखित जिलों का भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से सही अवरोही क्रम कौन सा है? सबसे बड़ा कौन सा है भौगोलिक क्षेत्रफल? गौतम बुद्ध नगर, फिर बाराबंकी, फिर मिर्जापुर, फिर सोनभद्र।
आरोही क्रम, ये आरोही क्रम जो है सोनभद्र सबसे बड़ा है, फिर उससे छोटा मिर्जापुर, फिर उससे छोटा बाराबंकी, फिर उससे छोटा गौतम बुद्ध नगर। जनरथ नाम दिया गया है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ की गई निम्न लागत वाली एसी बस सेवा। उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव सप्ताह कब मनाया जाता है? एक से सात जुलाई के बीच। राष्ट्रीय जैविक खेती संस्थान कहाँ है? गाजियाबाद में। ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उत्तर प्रदेश के चौथे राज्य वित्त आय वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? अतुल कुमार गुप्त। पांचवें वित्त राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? आनंद मिश्रा। 2011 की जनगणना में उत्तर प्रदेश के उच्चतम साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? गौतम बुद्ध नगर। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ स्थित है? लखनऊ में। केंद्रीय औषधि और सुगंधित पौधों का अनुसंधान संस्थान कहाँ है? लखनऊ। जितने जो है मेडिसिन टाइप का लगे वो सारे जो है इसमें लखनऊ में है। खाली एक जो है कैंसर वाला संस्थान है वो आपका जो है आ, ये गौतम बुद्ध नगर में है। गौतम बुद्ध नगर जीबीएन शॉर्ट में लिख सकते हैं। उत्तर प्रदेश का गुरु पूर्णिमा पर्व समर्पित है व्यास को, महर्षि व्यास। उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादन बढ़ाने में सबसे अधिक प्रभावी कारक कौन सा है? उन्नत का बढ़ता प्रयोग। सोनभद्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? चूने का पत्थर। प्रयागराज में शीशे वाली बालू और ललितपुर में तांबा और इसके अलावा यूरेनियम भी है। मिर्जापुर में non plastic fibre clay. Uttar Pradesh में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ है? झांसी में। उत्तर प्रदेश के जिस क्षेत्र में सोयाबीन की फसल मुख्यतः उगाई जाती है वह है बुंदेलखंड का क्षेत्र। इसमें सही कथन कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश में कुछ नगरों ने नगर निगम की हैसियत प्राप्त कर ली है, सही है। कितने नगर निगम हो गए हैं? सत्रह। नवीनतम नगर निगम कौन सा है? शाहजहाँपुर। आ, कुछ सिद्धांत है जिनके आधार पर नगर निगम का सृजन किया जाता है। उत्तर प्रदेश में नगर निगमों के लिए एक अलग कानून है, तो सही बात है। देवबंद आंदोलन यूपी संयुक्त प्रांत में कब आरंभ हुआ था? अठारह सौ छाछठ। उत्तर प्रदेश का जिला जहां 112 वर्ष की बुजुर्ग, ये बेकार है। राज्य जहां नलकूपों द्वारा सिंचित भूमि क्षेत्र सबसे अधिक है, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में जिला यो, उत्तर प्रदेश में जिला योजना में सम्मिलित किया जाता है नगर पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत। जिला योजना में सम्मिलित किए जाते हैं तीनों। उत्तर उत्तर प्रदेश में सॉफ्टवेयर तथा बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग का उद्योग सबसे ज़्यादा कहाँ है? नोएडा में। सबसे ज़्यादा सॉफ्टवेयर कहाँ बनते हैं उत्तर प्रदेश में? नोएडा में। सबसे ज़्यादा साक्षरता कहाँ है? नोएडा में। अब देखिए हम लोग इसमें यूपी बजट के कुछ स्पेशल पॉइंट देख लेंगे।
जीडीपी में प्रदेश का योगदान कितना है? आठ परसेंट। जीडीपी में उत्तर प्रदेश का, जो भारत की जीडीपी है उसमें उत्तर प्रदेश का योगदान कितना है? आठ परसेंट। बेरोजगारी कितनी है? फोर पॉइंट टू परसेंट। और 2017 में देखिए जो गवर्नमेंट आती है सब अपने से पहले वाले ही कंपेयर करते हैं, तो 2017 में जो है चौदह परसेंट थी, अब चार पॉइंट दो प्रतिशत हो गई। Uttar Pradesh global investors summit में जो है सोलह देश जो है सोलह देशों ने भाग लिया था और ये तीस लाख करोड़ का करीब इन्वेस्टमेंट आया है और उन्नीस हज़ार मेमोरेंडम जो है साइन हुए हैं। जी ट्वेंटी की चार बैठकें होंगी, सॉरी जी ट्वेंटी की ग्यारह बैठकें होंगी चार शहरों में। कौन कौन से शहर हैं? Lucknow, Agra, Varanasi, Greater Noida. Important question है, अभी पीसीएस में आया भी है। महिला एवं बाल विकास से संबंधित कौन कौन सी योजनाएं हैं? सीएम कन्या सुमंगला योजना में जो है पंद्रह हज़ार रुपये प्रति लाभार्थी दिए जाएंगे। और सीएम सामूहिक विवाह योजना 2017 में शुरू की गई थी, सभी वर्गों के लिए है और इसमें पैंतीस हज़ार रुपये जो है कुल दिए, पैंतीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं। और जो है की कंडीशन ये है कि न्यूनतम सामूहिक विवाह में दस जोड़े आए हुए हों और इसके अलावा कुछ सामान भी दिया जाता है। टोटल मिला के जो है इक्यावन हज़ार रुपये आते हैं। ओबीसी के निर्धन व्यक्तियों की पुत्री की शादी अनुदान योजना है एक, और महिला सामर्थ्य योजना महिलाओं का जीवन स्तर बेहतर बनाने के लिए महिला सामर्थ्य योजना। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2022 जो है लॉन्च की गई है। इसका उद्देश्य क्या है? पाँच वर्षों में दस लाख करोड़ का निवेश करना और बीस हज़ार रोजगार सृजन। गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे, ये जो है पूर्वांचल एक्सप्रेसवे है जो लखनऊ से गाजीपुर जाती है, उसी से जो है गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे बनाया जा रहा है। इसके दोनों तरफ जो है औद्योगिक गलियारा बनाया जाएगा। यमुना एक्सप्रेसवे जो औद्योगिक विकास प्राधिकरण द्वारा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म सिटी की स्थापना की जा रही है। इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इंटरनेशनल एयरपोर्ट अभी जो है तीन जो है एक्टिव हैं और दो जो है बनाए जा रहे हैं, एक जेवर है, एक अयोध्या है। कुल जो है इक्कीस जो है एक्टिव एयरपोर्ट हो जाएंगे बनने के बाद में। निजी नलकूपों, निजी नलकूप उपभोक्ताओं के विद्युत बिलों पर छूट को पचास परसेंट से बढ़ाकर हंड्रेड परसेंट कर दिया है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे green energy corridor second Bundelkhand में बनाया जा रहा है जर्मनी के सहयोग से। उत्तर प्रदेश सौर ऊर्जा नीति 2022, इसका टारगेट क्या है? पाँच वर्षों में बाईस हज़ार मेगावाट विद्युत उत्पादन करना है। उत्तर प्रदेश राज्य राज्य जैव ऊर्जा नीति 2022 पाँच वर्ष तक प्रभावी रहेगी।
2023-24 में कानपुर मेट्रो रेल परियोजना के लिए पाँच पाँच सौ पचासी करोड़ रुपए और आगरा मेट्रो के लिए चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए अलॉट हुए हैं। रैपिड ट्रांजिशन ट्रांजिट सिस्टम परियोजना दिल्ली गाजियाबाद मेरठ में जो है लागू की गई है, ये इंपॉर्टेंट है। दिल्ली गाजियाबाद मेरठ। पीएम शहरी विस्तारीकरण या नए शहर प्रोत्साहन योजना के लिए तीन हज़ार करोड़ रुपए जो है अलॉट किए गए हैं। अमृत योजना जलापूर्ति और सीवेज और ये स्वच्छता से संबंधित है और अमृत 2.0 के लिए जो है पाँच हज़ार छः सौ सोलह करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। कुंभ मेला के लिए करीब जो है ढाई हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किया गया है। बुंदेलखंड विशेष योजना के लिए छः हज़ार करोड़ रुपए और पूर्वांचल विशेष योजना के लिए पाँच हज़ार वो सॉरी पाँच सौ पच्चीस करोड़ रुपए। और एडवांस न्यूरो साइंस सेंटर जो है राम मनोहर लोहिया लखनऊ में स्थापित किया जाएगा। और डायबिटिक रेनोथेरेपी की स्थापना मेरठ, प्रयागराज और केजीएमयू लखनऊ में स्थापित किया जाएगा। पैरामेडिकल कॉलेज जो है उन्नीस जो है हो गए हैं, उन्नीस हो गए हैं, अब पहले जो है सत्रह थे। इसके अलावा एक जो है योजना है कि प्रत्येक ज़िले में पचहत्तर ज़िले में जो है पचहत्तर मेडिकल कॉलेज बनाए जाएंगे, अभी पैंतालीस हो गए हैं। राष्ट्रीय ग्राम स्वराज ग्राम स्वराज अभि अभियान योजना जो है वो पंचायतों की क्षमता संवर्धन से संबंधित। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया पंचायती सशक्तिकरण जो योजना है वो गाँवों में ई गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए। उत्तर प्रदेश मिलेट्स पुनरुद्धार कार्यक्रम के लिए पचपन करोड़ रुपए जो है अलॉट किए गए, ये हो सकता है पूछ लिए क्योंकि इस समय मिलेट्स का काफ़ी ज़्यादा जोर है। महात्मा बुद्ध कृषि और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कुशीनगर। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे चार कृषि विश्वविद्यालयों में जो है एग्रीटेक स्टार्टअप जो है शुरू किया जाएगा। एग्रीटेक स्टार्टअप नंद बाबा दुग्ध मिशन शुरू किया गया है, देसी नस्ल के जो पशु होते हैं उनसे दूध प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए। मेरठ और वाराणसी में डेयरी परियोजना शुरू की गई है, मेरठ और वाराणसी में। बुंदेलखंड के प्रत्येक जनपद में पाँच पाँच गौ आश्रय केंद्र जो है स्थापित किए जाएंगे। टिश्यू कल्चर और केला पौध उपलब्ध कराने के लिए ऊतक संवर्धन प्रयोगशाला स्थापित की जाएगी। केला पौध के लिए टिश्यू कल्चर प्रयोगशाला स्थापित की जाएगी। कहाँ स्थापित की जाएगी ये नहीं अभी बताया गया है बजट में। Centre of excellence for honey ये जो है सहारनपुर में, जो हनी के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस स्थापित किया जाएगा शहद के लिए, वो है सहारनपुर। माटी कला टेराकोटा प्रशिक्षण और फैसिलिटी फैसिलिटी सेंटर लखनऊ में। जो टेराकोटा के लिए कौन सा जो है टेराकोटा की वस्तुओं के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? गोरखपुर।
और फैसिलिटी सेंटर कहाँ स्थापित किया जाएगा? लखनऊ में। स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के अंतर्गत पाँच वर्षों में दो करोड़ टैबलेट जो है बांटने का लक्ष्य है और इस साल छत्तीस सौ करोड़ रुपए अलॉट किया गया है। ऑपरेशन कायाकल्प, बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित प्राइमरी और हाई और हायर प्राइमरी विद्यालयों में स्थापन सुविधाएँ जो है उपलब्ध कराई जाएंगी। इसके लिए एक हज़ार करोड़ रुपए अलॉट किया गया है। पीएम श्री प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग ये जो है कार्यक्रम शुरू किया गया है। श्री का फुल फॉर्म याद रखिए, पीएम श्री किससे संबंधित है? स्कूल के जो है पुनरुद्धार के लिए। ग्राम पंचायत वार्ड स्तर पर डिजिटल लाइब्रेरी जो है स्थापित की जाएगी। ग्राम पंचायत और वार्ड स्तर पर, इस स्तर पर ग्राम पंचायत वार्ड स्तर पर डिजिटल लाइब्रेरी। प्रोजेक्ट अलंकार किससे संबंधित है? राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में विभिन्न अवस्थापन सुविधाएं। ए प्लस प्लस ग्रेड अब जो है कहाँ कहाँ हो गया है? एक तो लखनऊ यूनिवर्सिटी हो गया है, गोरखपुर यूनिवर्सिटी हो गया है, और फर्स्ट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है जिसको नैक द्वारा जो है ग्रेड प्रदान किया गया है, वो है कानपुर की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, अब देखिए इसमें है माँ विंध्यवासिनी राज्य विश्वविद्यालय की स्थापना विंध्याचल मिर्जापुर, विंध्यवासिनी राज्य विश्वविद्यालय। माँ पाटेश्वरी देवी राज्य विश्वविद्यालय देवी पाटन मंडल, मुरादाबाद मंडल में जो है राज्य विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा और महात्मा बुद्ध कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कुशीनगर में स्थापित किया जाएगा। कुल जो है चार जो है राज्य विश्वविद्यालय स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया है वाले बजट में। खेल विकास कोष की स्थापना 25 करोड़ रुपए जो है स्थापित किससे स्थापित की गई है। कोर्ट कॉलेज जो है कहाँ कहाँ होंगे? सहारनपुर में होगा, फतेहपुर में होगा और बलिया में होगा। देखिए उत्तर प्रदेश में चलेंगे तो टॉप में कौन सा है? सहारनपुर, फिर बीच में फतेहपुर, फिर सबसे लास्ट में इधर बलिया। अब देखिए ये त्रिकोणीय परिक्रमा पथ जो है बनाया जा रहा है। ये पहला है विंध्यवासिनी देवी मंदिर, और फिर है आ, काली खोह मंदिर, फिर है माँ अष्टभुजी देवी मंदिर। ये कहाँ बनाया जाएगा? त्रिकोणीय परिक्रमा पथ मिर्जापुर में। वेद विज्ञान अध्ययन केंद्र नैमिषारण्य सीतापुर, वेद विज्ञान बहुत इंपॉर्टेंट है। स्पिरिचुअल सर्किट योजना जो है, है यह है एक तो है गोरखपुर देवी पाटन और डुमरियागंज में, दूसरा होगा जेवर दादरी सिकंदराबाद नोएडा खुर्जा, और तीसरा होगा गोवर्धन पर्यटन विकास, ये मथुरा में होगा। यानी जो उत्तर प्रदेश का आप मैप देखेंगे इस तरह से, एक ये वाला एरिया है और एक जो है ये वाला एरिया है और एक ये वाला एरिया, तीन जो है स्पिरिचुअल सर्किट डेवलप किए जाए। Uttar Pradesh eco tourism board Lucknow की स्थापना की जाएगी। इको टूरिज्म बोर्ड लखनऊ में 225 करोड़, पैसे इंपॉर्टेंट नहीं है।
वर्तमान में वन और वृक्षावरण कितना है? 9.23 परसेंट और टारगेट रखा गया है कि 2030 तक इसको बढ़ा के 15 परसेंट कर दिया जाएगा। और इस वर्षा काल में 2023 के वर्षा काल में 35 करोड़ वृक्षारोपण लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। नाइट सफारी पार्क बनाया जाएगा, कुकरैल जो वन्यजीव अभ्यारण्य है लखनऊ में, यहाँ बनाया जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, ये लास्ट है। उत्तर प्रदेश ग्रामीण आजीविका मिशन द्वारा स्थापित पुष्टाहार उत्पादन इकाइयों में नेफेड के माध्यम से एक होम राशन के रूप में छः माह से छः वर्ष के बच्चों, गर्भवती महिलाओं, धात्री माताओं को अनुपूरक पुष्टाहार दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश ग्रामीण आजीविका मिशन नाम है, नेफेड के द्वारा संचालित किया जा रहा है और टेक होम राशन जो है इसकी थीम है और छः वर्ष छः माह से छः वर्ष तक के बच्चे इसमें शामिल हैं। राष्ट्रीय पोषण अभियान, इसमें छः वर्ष, अब देखिए छः माह से छः वर्ष तो इसमें हो गया जो है ग्रामीण आजीविका मिशन में, और छः वर्ष से ऊपर वाले किसमें जाएंगे? राष्ट्रीय पोषण अभियान में। छः माह छः वर्ष तक के कुपो, बच्चों के कुपोषण में कमी, छः माह से दोनों हैं इसमें, छः माह से 59 माह तक के बच्चों में एनीमिया के स्तर में कमी, गर्भवती और धात्री महिलाओं में एनीमिया की कमी। अटल आवासीय विद्यालय के खोले जाएंगे। निर्माण श्रमिकों के बच्चे प्रत्येक राजस्व मंडल में एक हज़ार बालक और बालिका और कक्षा छः से कक्षा बारह तक के लिए और 2023-24 से प्रारंभ हो जाए। मातृत्व शिशु और बालिका मदद योजना, पंजीकृत श्रमिक महिलाएं और श्रमिक पुरुष की पत्नियां इसमें जो है लाभ प्राप्त करेंगी। केवल दो बच्चों के लिए लाभ दिया जाएगा। मिनिमम एज अट्ठारह वर्ष है और पुत्र जन्म पर बीस हज़ार रुपये, पुत्री जन्म पर पच्चीस हज़ार रुपये। प्रवासन अवस्था में तीन माह का वेतन चिकित्सकीय राशि जो है दी जाएगी। निर्माण कामगार मृत्यु और दिव्यांगता सहायता योजना, मृत्यु पर पाँच लाख रुपए दिया जाएगा और सामान्य पाँच वर्षों में मासिक किस्तों पर दिया जाएगा। महात्मा गांधी पेंशन योजना, साठ वर्ष की आयु पूरी करने पर एक हज़ार रुपये प्रतिमाह दिए जाएंगे मृत्यु के बाद पत्नी या फिर बच्चों को। तो ये एक वीडियो था जो है उत्तर प्रदेश का कंप्लीट। यहाँ से जो है ये मान के चलिए आप बारह से पंद्रह क्वेश्चन तो आने ही आने हैं, तो इसको ध्यान से देख लीजिएगा। अगर जो वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब।